मुरादबाद पहुंचे प्रदेश के उप मुख्य मंत्री केशव पैशाद मौर्रेने आज प्रेस कॉन्फरेंस के दुरान कॉंग्रेस महासची प्रेंका गांधी पर बड़ा हमला बोलते हुए उनका नाया नामकरण तक कर डाला और कहा कि वो उत्तर प्रदेश में आकर उन लोगों की तरफदारी में उत्री हुई हैं जो नागरिक शंशोदन कानून का विरोध करने के लिए प्रदेश की सड़कों पर उतर कर उपद्रफ कर रहे हैं केंदे सरकार के निदेश पर आज भाजपा के नेता आम लोगों के बीच पहुंचकर CAA के विश्य में जानकारी देने के लिए मैदान में हैं इसी कड़ी में प्रदेश के उप मुख्य मंतरी केशव पशाद मोर्रे मुरदवाद पहुंचे थे जहां पर सबसे पहले मीडिया से बात करते हुए सरकार का रुख साफ किया और फिर कॉंगरिस महासाची प्रेंका गांधी पर जोड़दार हमला करते हुए उनका नया नामकरन तक कड़ाला प्रेंका ट्यूटर बाडरा गांधी के कर संबोधित किया तो वह यहीं नहीं रुके और ब्रक्ष पर जमकर निशाना साधा घड़ जाती है वहां रहने वाले जो हिंदू हैं शिख हैं जैन हैं पार्सी हैं बहुत हैं इसाई हैं उनका जीवन मुश्किल में है बड़ी संख्या में नाग्रिक्दा संसोदन अधनियम 2019 आने से पहले भी लोग इन देशों से भाग करके भारत में स्रणार्थी के रूप में रहे रहे हैं सरकार ने बहुत ही मानवी भावना जो भारत की संस्किती रही है उसके अनुसार इस अधनियम को ला करके लोगों को नाग्रिक्दा देने का अभियान शुरू किया लेकिन जिने मानी नरेद मोदीजी के नेटित drafting की सरकार बरदास नहीं है जिने गरीबों की पिछरों की दलीतों की भलाई बरदास नहीं है क्योंकि पाकिस्तान के अंदर देखिए तो वहाँ सबसे जेदा फीडिद कहों है तो अब पिछड़े और दलीद पीडिद है उनको वहां से अपना धर्म परिवर्तन्त करने के लिए विवस किया जाता है, उनकी बहु बेटियों को उठाने का काम किया जाता है, आबाधी जो 23 प्रतिश्ट रहती वो 3 प्रतिश्ट के आसपास आ जाती है, सोतंत्र प्राप्ति के समय वहां की थी, तो आज ये कानून बना जिसको ले करके किसी भी प्रकार का विवाद नहीं होना चाहिए था क्योंकि ये नागरिक्ता देने का कानून बनाया गया था किसी की नागरिक्ता लेने का कानून नहीं बनाया गया था लेकिन इसका भी राजनेतिक हितों की साधना के लिए विरोध किया गया अब कांग्रेश की महासच्यू और जो उत्तर प्रदेश के लोकस्वाचुनाओं में प्रभारी थी श्री मतीत प्रियंका ट्यूटर बाटरा उनका ट्यूटर बाटरा नाम रखा तो उन्होंने ऐसा मलब यहां उत्तर प्रदेश के अंदर आ करके प्रियास किया कि जैसे जिन लोगों ने कि सीए के बिरोध में किसी के उक्सावे में सडक में आये उसके अंदर केवल केवल आम मूसलमान नहीं कुछ ऐसे आराजक ऐसे उपद्रवी ऐसे अपराधी तत्तो प्रवेश कर गए जिनके कारण बड़ी हिंसा हुई सरकारी संपत्री को नुकसान पहुँचाया गया आम जनता में दहसत का महौल पैदा किया गया और जाच के माध्यम से यह साफ हो रहा है कि जो एक आतंकी संगठन इस देश के अंदर सिमी के पीएफाई के नाम से पापुलर फ्रंट आप इंडिया के नाम से काम किया भी जो जाच में बाते सामने आ रही हैं उसके अनुसार ऐसा ध्यान में आ रहा है कि संगठन ने इस पूरे आंदोलन की याड में कांग्रेस और सपा इन दोनों के उक्सावे के कारण से अपने मनसूब में वो काम याब हुए कई अस्थानों पर सब जगे नहीं हो पाए मुरादाबाद में भी कोई ऐसी घटना नहीं घटी यहां के सभी मैं जिले के पूलिस और प्रशासन के अधिकारियों को बढ़ाई यहां की जनता का धन्यवाद कि किसी घुबराह करने में नहीं आए तो इस प्रकार की घटनाएं जिसे अंजाम देने का काम किया गया मैं यह मानता हूं कि उत्तर प्रदेश और देश में इसमें सांती पूंट ढंक से सब लोगों को समझाने का काम भारती जनता पार्टी न मैं आज के दिन यहां पर नागित्ता संसोधन अधनियम दोहजार उनईस के समर्थन में जनसंपर का भियान की दृष्टी से आया हूँ आज आप सब पत्रकार मित्रों से बातचीत भी होनी थी मेरी और से इतना कहना है सम्मंद में आपका कोई सवाल हो तो बताईए मैं अभी जब प्रियाग से ही मैं चल करके मैं आ रहा हूं लेकिन जब मैं प्रियाग में था उस समय तक सूचना नहीं मिली थी अभी मैं जब आ रहा था तो मुझे भी वाट्सॉप में दुखत समचार देखने को मिला है घटनाक क्यों है कैसे है और उसके कौन दोसी है उनको पकड़ेंगे उनको कठोर सजा देने का काम करेंगे अज की जो शर्मनाक है जो निर्दोस को जेल गए हैं क가 हमें निर्दोसों को जेल भेजना उनको सजा देना ही हमारी सरकार करना उद्देश है हमारी सरकार करती है लेकिन जब इतनी बड़ी घटना लोग पकड़े गए होंगे तो उनके बारे में जाज करके जो निर्दोस होंगे वो रिहा हो जाएंगे लेकिन जो दोसी होंगे जिनके लिए समाजवादी पार्टी के नेता का एक बयान आया था कि हम उनको जब हमारी सरकार आएगी तो हम पेंसन देंगे तो उनको मैं बताना चाहता हूँ तलिяет अवी उनकी सरकार नहीं आनाए वारी जोनों ऌनी उपद्रो किया है जोनों सरकारी संपतिक नुकसान पहुंचाया है सकते न और वो सोतंतता संगरामसेनानी है न वो मिसाबंदी है उपद्री है जो ग कफा है